Hello students, welcome to my YouTube channel Chhavi Academy. आज के इस वीडियो में हम सॉल्व करेंगे क्लास 11th के चैप्टर नंबर 1 Sets की एक्सरसाइज 1.3 को। एक्सरसाइज 1.3 को सॉल्व करने के लिए जो भी बेसिक कॉन्सेप्ट्स हमें चाहिए वो हम एक्सरसाइज 1.3 की इंट्रोडक्शन वीडियो में पढ़ चुके हैं, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो आइए let's start.
Exercise 1.3. So let's start with the question number 1. Make correct statements by filling in the symbols in the blank spaces. तो हमें यहाँ ब्लैंक स्पेसेस को फिल करना है by using these two symbols. So यहाँ पे जो हमारा फर्स्ट सिंबल है वो है सबसेट का, और जो सेकंड सिंबल है वो है नॉट अ सबसेट का। सो हम एक बार यहाँ पे रिकॉल करते हैं कि जब भी हमारे पास दो Sets गिवन होते हैं से A and B, then A set जो होता है वो सबसेट होता है सेट बी का, जब सभी के सभी एलिमेंट्स जो ए में होते हैं वो बी में भी होते हैं। यानी कि जब भी सारे के सारे जो एलिमेंट्स हैं ए के, अगर वो सभी के सभी एलिमेंट्स बी के अंदर भी है तो हम कहते हैं कि ए जो है वो सबसेट है सेट बी का। So let's start with the first part. So यहाँ पे हमारे पास जो फर्स्ट पार्ट में सेट गिवन है, या जो फर्स्ट सेट है वो क्या है, a set consist of 3 elements 2 3 4, और जो हमारा राइट हैंड साइड पे सेट है उसके अंदर 5 एलिमेंट्स है 1 2 3 4 5। अब हम देख सकते हैं जो यहाँ पे फर्स्ट एलिमेंट है 2, वो सेम एलिमेंट यहाँ पे भी है 2। सेकंड एलिमेंट क्या है यहाँ पे 3, 3 राइट हैंड साइड वाले सेट पे भी है, और जो थर्ड एलिमेंट है 4 वो राइट हैंड साइड वाले सेट में भी है। यानी कि जो सभी के सभी एलिमेंट्स है लेफ्ट हैंड साइड वाले सेट में, वो सभी के सभी एलिमेंट्स हमें यहाँ पर भी मिल रहे हैं। तो यानी कि कौन सा सिंबल आएगा यहाँ पे, सबसेट का। Now the second part is, यहाँ पे सेकंड पार्ट में हम देख सकते हैं इस वाले सेट में 3 एलिमेंट्स है ए बी सी। तो हम चेक करते हैं क्या ये तीनों के तीनों elements right hand side set में बिलोंग करते हैं या नहीं करते हैं। तो यहाँ पे हम देख सकते हैं जो फर्स्ट एलिमेंट है वो क्या है, ए, पर जो ए एलिमेंट है वो राइट हैंड साइड वाले सेट यहाँ पर नहीं है। तो यानी कि एक ऐसा एलिमेंट है जो यहाँ पर तो है इस वाले सेट में, बट राइट हैंड साइड वाले सेट में नहीं है। तो यहाँ पे कौन सा सिंबल आ जाएगा, नॉट अ सबसेट का। Now the third part is the set X Where x is a student of class 11 of your school, यानी कि इस वाले सेट में वो सभी स्टूडेंट्स आएंगे जो क्लास 11th में पढ़ते हैं। और राइट हैंड साइड में क्या सेट है? The set consist of all those x such that x is a student of your school, यानी कि इस वाले सेट में वो सभी स्टूडेंट्स आ जाएंगे जो स्कूल में पढ़ते हैं, चाहे वो किसी भी क्लास के हो। तो जो स्टूडेंट क्लास 11 का है वो स्टूडेंट स्कूल का तो होगा ही होगा। तो यानी कि अगर कोई भी मैं स्टूडेंट पिक करती हूँ इस वाले सेट से जो क्लास 11 का है, तो वो इस वाले सेट में राइट हैंड साइड वाले सेट में तो बिलोंग करेगा ही करेगा, क्योंकि जो क्लास 11 का स्टूडेंट है तो वो स्कूल का भी स्टूडेंट होगा। तो इस वाले ब्लैंक में हम लगा देंगे सिंबल सबसेट का। Now the fourth part is the set X such that where X is a circle in a plane, यानी कि इस वाले सेट में सभी सर्कल्स आ जाएंगे चाहे वो किसी भी रेडियस के हो। और राइट हैंड साइड पे, अ, कौन से सर्कल्स आएंगे? X is a circle in the same plane with radius 1। तो राइट हैंड साइड वाले सेट में खाली वो सर्कल्स आएंगे जिनका रेडियस 1 है। तो अगर मैं कोई भी सर्कल ले लेती हूँ यहाँ से लेफ्ट हैंड साइड सेट से जिसका सपोज रेडियस क्या है 2, मैंने एक ऐसा सर्कल पिक कर लिया जिसका रेडियस क्या है 2, तो वो राइट हैंड साइड वाले सेट में तो बिलोंग करेगा नहीं, क्योंकि राइट हैंड साइड वाले सेट में खाली वही सर्कल्स है जिनका रेडियस क्या है 1। देयरफॉर यहाँ पे कौन सा सिंबल आ जाएगा? नॉट अ सबसेट का, क्योंकि मेरे पास यहाँ पे एक ऐसा एलिमेंट है जो राइट हैंड साइड पे बिलोंग नहीं करता है, और वो एलिमेंट क्या है? अ सर्कल विद रेडियस 2। ऐसे ही आप कोई भी रेडियस ले सकते हैं जो, अ, 1 के इक्वल नहीं होगा। आप कोई भी रेडियस ले सकते हैं, 3, 4, 5, 1.5, कोई भी ले सकते हैं। Now the next part is the set consist of all those element x such that x is a triangle in a plane. तो इस वाले सेट में सभी ट्रायंगल्स आ जाएंगे और राइट हैंड साइड में क्या आएगा? All those x such that x is a rectangle in a plane. अगर अब मैं कोई भी ट्रायंगल लेती हूँ तो वो रेक्टेंगल तो होगा नहीं, तो इस वाले ब्लैंक में हम लगा देंगे नॉट अ सबसेट का sign. Next part is the set consist of all those x such that x is an equilateral triangle in a plane. तो इस वाले सेट में वो सभी ट्रायंगल्स आ जाएंगे जो इक्विलेटरल ट्रायंगल्स है। और राइट हैंड साइड वाले सेट में क्या है देखते हैं, all those x such that x is a triangle in the same plane. इस वाले सेट में जो राइट हैंड साइड पे जो ये सेट है हमारा, इसमें सभी ट्रायंगल्स आ जाएंगे, चाहे वो इक्विलेटरल ट्रायंगल हो, राइट एंगल ट्रायंगल हो, कोई भी ट्रायंगल हो, बस ट्रायंगल होना चाहिए। तो अगर मैं कोई भी एक इक्विलेटरल ट्रायंगल लेती हूँ अपना लेफ्ट हैंड साइड सेट से, तो वो राइट हैंड साइड वाले सेट में तो बिलोंग करेगा ही करेगा, क्योंकि अगर मैं कोई भी इक्विलेटरल ट्रायंगल ले रही हूँ लेफ्ट हैंड साइड सेट से, तो वो ट्रायंगल तो है ही, तो वो इस वाले सेट में तो बिलोंग करेगा ही करेगा। तो यहाँ पे हम क्या सिंबल लगा देंगे, सबसेट का। Next part is the set X such that X is an even natural number. तो अगर हम ये सेट लिखते हैं तो इसमें कौन कौन से एलिमेंट्स आ जाएंगे, even natural number, so it will be like 2, 4, 6, 8, 10 और ऐसे चलता जाएगा इन्फिनिटी तक। और जो हमारा राइट हैंड साइड पे सेट है वो क्या है, X such that X is an integer. तो यहाँ पे सारे इंटीजर्स आ जाएंगे राइट हैंड साइड वाले सेट पे। तो इंटीजर्स का सेट क्या होता है, 0, 1, 2, 3, 4 and left hand side पे सारे नेगेटिव इंटीजर्स आ जाएंगे, ऐसे चलता जाएगा। तब हम देख सकते हैं जो लेफ्ट हैंड साइड के एलिमेंट्स है 2, 4, 6, 8, 10, 12 ऐसे, वो सभी के सभी एलिमेंट्स यहाँ पे तो बिलोंग करेंगे ही करेंगे। सो यानी कि कोई भी इवन नेचुरल नंबर जो होगा वो इंटीजर तो होगा ही होगा। तो यहाँ पे कौन सा सिंबल आ जाएगा, सबसेट का। नेक्स्ट हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर 2 पे। Question number 2 is examine whether the following statements are true और फॉल्स। सो हमें ट्रू और फॉल्स बताना है यहाँ पे, और ये वाला क्वेश्चन भी सबसेट के सिंबल पर ही बेस्ड है। So the first part is the set consist of two elements A and B is not a subset of this right hand side set which consists of three elements B, C and A. अब हम देख सकते हैं जो फर्स्ट एलिमेंट है यहाँ पे लेफ्ट हैंड साइड वाले सेट ए पे, वो यहाँ पर भी है, और जो हमारा सेकंड एलिमेंट है बी, वो भी है यहाँ पे राइट हैंड साइड पे। तो यानी कि ये जो दोनों एलिमेंट्स है ए और बी, वो दोनों के दोनों एलिमेंट्स यहाँ पे बिलोंग करते हैं। तो यानी कि क्या सिंबल होना चाहिए यहाँ पे, सबसेट का। पर यहाँ पे जो सिंबल लगा हुआ है वो नॉट अ सबसेट का लगा हुआ है। तो ये वाली जो स्टेटमेंट है वो हो गई हमारी false. Now the next part is, यहाँ पे हमारे पास सेट है जिसके अंदर दो एलिमेंट्स है ए एंड ई। तो राइट हैंड साइड वाले सेट पे देखते हैं क्या है। It is a set which consist of all those X such that X is a vowel in the English alphabet. तो इस वाले सेट के अंदर हमारे पास, अ, कौन से एलिमेंट्स आ जाएंगे, vowels A, E, I, O, U, ये 5 एलिमेंट्स आ गए। अब हम देख सकते हैं यहाँ पे जो लेफ्ट हैंड साइड का सेट है इसके अंदर दो एलिमेंट्स हैं ए और ई, और ये दोनों के दोनों हमारे इस वाले सेट के अंदर भी है, तो यानी कि वो सबसेट है। और यहाँ पे हम सिंबल देख सकते हैं सबसेट का ही सिंबल लगा हुआ है, तो यानी कि ये स्टेटमेंट क्या हो गई, true. Now the next part is the set consist of 3 elements 1 2 3 and right hand side पे हमारा सेट है जिसके अंदर 3 एलिमेंट है 1 3 5। अब हम देख सकते हैं जो ये 1 एलिमेंट है वो इस वाले सेट में भी है, जो लेफ्ट हैंड साइड का जो सेकंड एलिमेंट है वो क्या है, 2, पर ये जो 2 एलिमेंट है वो इस वाले सेट में नहीं है। तो यानी कि एक ऐसा एलिमेंट एग्जिस्ट करता है जो लेफ्ट हैंड साइड वाले सेट में तो है पर राइट हैंड साइड वाले सेट में नहीं है, तो इसका मतलब वो सबसेट नहीं है। तो यहाँ पे नॉट अ सबसेट का सिंबल आना चाहिए था, बट यहाँ पे क्या लगा हुआ है, सबसेट का सिंबल लगा हुआ है। तो ये वाली स्टेटमेंट क्या हो गई, false. Now the fourth part is, here we have a set which consist of only one element, और यहाँ पे राइट हैंड साइड पे 3 एलिमेंट्स है। अब हम देख सकते हैं जो ये एलिमेंट है ए, वो राइट हैंड साइड वाले सेट में भी है, तो और यहाँ पे जो सिंबल है वो सबसेट का है, तो यानी कि ये स्टेटमेंट क्या हो गई, true. Now the fifth part is, यहाँ पे अब हम देख सकते हैं कि जो यहाँ पे हमारा सेट है वो सिंगलटन सेट है जिसके अंदर एक ही एलिमेंट है ए, और जो सिंबल है यहाँ पे वो बिलोंग्स टू का है। तो स्टूडेंट्स, इस वाले पार्ट को समझने से पहले या इस वाले पार्ट को करने से पहले हम थोड़ा डिटेल में समझेंगे कि कब हमें बिलोंग्स टू का सिंबल लगाना है और कब हमें सबसेट का सिंबल लगाना है। वैसे तो हम 1.3 की इंट्रोडक्शन में समझ चुके हैं, बट स्टिल हम एक बार यहाँ पे एक एग्जाम्पल के थ्रू फिर से समझते हैं, सो that आपके जितने भी डाउट्स हैं बिलोंग्स टू और सबसेट के सिंबल्स को लेके वो क्लियर हो जाए अच्छे से डिटेल में। सो, यहाँ पर हम एक एग्जाम्पल ले लेते हैं। से A is a set which consist of two elements 1 and 2। तो सबसे पहले हम, अ, बात करते हैं बिलोंग्स टू के सिंबल की। ये हमारा सिंबल होता है बिलोंग्स टू का। तब हम समझते हैं कि हम बिलोंग्स टू के सिंबल को कैसे यूज़ करते हैं। हम कैसे यूज़ करते हैं, सबसे पहले तो हम एलिमेंट लिखते हैं जो सेट के अंदर होता है, फिर हम बिलोंग्स टू का साइन लगाते हैं और उसके बाद हम सेट का नाम लिख देते हैं, जो भी सेट होता है। यहाँ पे अगर ए है तो ए लिख देंगे, बी है तो बी लिख देंगे। तो एक तरीके से ये आप एज अ फॉर्मूला, अ, कंसिडर कर सकते हो कि जब भी मुझे बिलोंग्स टू का सिंबल यूज़ करना है तो मेरा यही फॉर्मेट होना चाहिए। वो फॉर्मेट क्या है, सबसे पहले आपको एलिमेंट लिखना है, खाली आपको यहाँ पे एलिमेंट लिखना है, यहाँ पे आपको कोई भी ब्रैकेट नहीं लगाने हैं अगर आप बिलोंग्स टू का सिंबल यूज़ कर रहे हो तो। Element then belongs to and then set का नाम। तो अब मैं देखती हूँ यहाँ पे जो मेरा फर्स्ट एलिमेंट है वो क्या है, 1। तो मैं इसको कैसे लिख सकती हूँ, 1, क्योंकि मुझे एलिमेंट लिखना है पहले, तो मैंने यहाँ पे एलिमेंट लिख दिया which is 1। Then I have to put belongs to sign, तो मैं यहाँ पे बिलोंग्स टू का साइन लगा दूंगी। एंड देन उसके बाद मुझे यहाँ पे सेट का नाम लिखना है, तो सेट क्या है, ए, तो मैं यहाँ पे ए लिख दूंगी। ना अब हम एक दूसरा सेट लेते हैं, से बी, और बी के अंदर ये बी मेरा एक सेट है जिसके अंदर मैं दो एलिमेंट लेती हूँ। मेरा जो फर्स्ट एलिमेंट है वो है ये और सेकंड एलिमेंट इज 2। तो जो ये मेरा यहाँ पे सेट है जिसके अंदर सिंगलटन सेट है जिसके अंदर सिर्फ 1 एलिमेंट है, ये मेरा एक तरीके से एलिमेंट है सेट बी का। ये एज अ होल एक एलिमेंट है और ये एक दूसरा एलिमेंट है।
तो अगर मैं इस एलिमेंट की बात करूँ जो कि अपने आप में एक सेट है, तो और इसमें मैं बिलोंग्स टू का सिंबल अगर ये वाला फॉर्मूला एक तरीके से अप्लाई करती हूँ तो क्या आएगा इस वाले एलिमेंट के लिए। अब मैं ये वाला फॉर्मूला लिखना है मुझे, तो क्या आएगा, element, element means first element मेरा ये है, देन बिलोंग्स टू का सिंबल एंड देन सेट का नाम विच इज़ बी। ये क्या है, एलिमेंट है। यहाँ पे मैंने बस एलिमेंट लिखा है, मैंने कोई भी करली ब्रैकेट अलग से नहीं लगाया है। ये जो एलिमेंट है इसी के अंदर ही करली ब्रैकेट ऑलरेडी लगा हुआ था, तो इसीलिए मैंने एलिमेंट एज इट इज़ लिख दिया यहाँ पे, then belongs to and then set का नाम। नाउ नेक्स्ट हम समझते हैं सबसेट का सिंबल। सबसेट के सिंबल को समझने के लिए फिर से हम सेम एग्जांपल ले लेते हैं, से ए इज 1 एंड 2। तो सबसेट का सिंबल क्या होता है हमारा, ये वाला। तो सबसेट के जैसे हमने ये वाला फॉर्मेट लिखा है बिलोंग्स टू के लिए, ऐसे ही हम सबसेट का फॉर्मेट लिखते हैं। उसमें क्या होता है, सबसेट के फॉर्मेट में आप एक एलिमेंट लिखते हो पहले और उस एलिमेंट को इनक्लोज कर देते हो करली ब्रैकेट में, क्योंकि हमें यहाँ पे सेट लिखना है, हमें यहाँ पे सबसेट लिखना है। तो सबसेट मीन्स अपने आप में एक सेट होना चाहिए, और सेट हमें पता है कि सेट के लिए हमें करली ब्रैकेट यूज करना होता है। तो यहाँ पे हमें एलिमेंट को लिखने के बाद you have to enclose in curly bracket. After that you have to put symbol for subset and then you have to put a set name which is A here. तो एक तरीके से यहाँ पे ये आपका फॉर्मेट हो गया। नाउ अब हम इसको यूज़ करके अप्लाई करते हैं। तो यहाँ पे हम अगर मैं फर्स्ट एलिमेंट के लिए ये, अ, फॉर्मेट यूज़ करती हूँ तो क्या आना चाहिए, एलिमेंट क्या है यहाँ पे 1, और 1 को मेरे को करली ब्रैकेट में इंक्लोज करना है, then subset and then set का नाम क्या है ए, तो ये ए। नाउ अब हम बी ले लेते हैं, जिसके अंदर जो एलिमेंट है वो अपने आप में एक सेट है। Then the second element is 2। जो ये वाला सेट है ये अपने आप में एक एलिमेंट है, एलिमेंट किसका है, सेट बी का। तो ये क्या है आपका एक एलिमेंट है। अब मैं इस वाले एलिमेंट के लिए ऊपर जो ये फॉर्मेट लिखा है ये अप्लाई करती हूँ। तो उसमें क्या है, सबसे पहले एलिमेंट को आपको इंक्लोज करना है करली ब्रैकेट में। तो सबसे पहले मैंने एलिमेंट लिख दिया and then we have to enclose this element in curly bracket. तो हम एक करली ब्रैकेट अलग से लगा देंगे, देन सबसेट का साइन एंड देन सेट क्या है बी। तो आई होप कि अब आपको बहुत अच्छे से क्लियर हो गया होगा कि कैसे हमें बिलोंग्स टू का सा-, सिंबल यूज़ करना है और कैसे सबसेट का। कभी-कभी क्या होता है जब ये दो ब्रैकेट्स आ जाते हैं, जब यानी कि जब एलिमेंट अपने आप में एक सेट होता है, तो स्टूडेंट्स जनरली इस चीज़ को लेके बहुत कंफ्यूज हो जाते हैं। सो, मैंने सोचा एक बार आपको अच्छे से यहाँ पे क्लियरली बता दूँ सो दैट आपके जो भी डाउट्स है वो क्लियर हो जाए। सो नेक्स्ट अब हम चलते हैं अपने फिफ्थ पार्ट पे। यहाँ पे क्या है, अब हम देख सकते हैं स्टूडेंट्स, यहाँ पे क्या है, बिलोंग्स टू का सिंबल है।
अगर बिलोंग्स टू का सिंबल है तो यहाँ पे क्या होना चाहिए, खाली एलिमेंट होना चाहिए। बिलोंग्स टू के सिंबल में क्या होता है, खाली एलिमेंट होता है विदाउट करली ब्रैकेट। तो यहाँ पे एलिमेंट क्या है, ए, तो ए तो है बट यहाँ पे क्या है, करली ब्रैकेट भी लगा दिया है, तो ये स्टेटमेंट क्या हो गई आपकी, फॉल्स हो गई। अगर यहाँ पे ये करली ब्रैकेट नहीं होता तो हमारी ये स्टेटमेंट ट्रू हो जाती है, बट यहाँ पे बिलोंग्स टू का सिंबल है और एलिमेंट के बाद इन्होंने करली ब्रैकेट लगा दिया, तो इसीलिए ये फॉल्स हो गई statement. Now the next part is the set X such that x is a even natural number less than 6। तो ये सेट हो जाएगा हमारा x is a even natural number less than 6, so it will be 2 and 4। और जो राइट हैंड साइड पे सेट है वो क्या है, all those x such that x is a natural number which divides 36। So अब हम इस वाले सेट को लिख लेते हैं, तो इसके अंदर कौन-कौन से एलिमेंट्स आ जाएंगे, वो सभी नेचुरल नंबर्स जो डिवाइड करते हैं 36 को। So it will be 1 2 3 4, then 5 नहीं होगा, देन 6, देन 7 8 भी नहीं होगा, then 9, then 12, then 18, then 36। अब हम देख सकते हैं जो ये 2 और 4 है ये दोनों के दोनों एलिमेंट्स यहाँ पर है, तो यानी कि सबसेट का सिंबल आना चाहिए और सबसेट का ही सिंबल है, तो यानी कि ये स्टेटमेंट क्या हो गई आपकी, ट्रू। नेक्स्ट हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर 3 पे। So question number 3 is let A is equal to this set, which of the following statements are incorrect and why. Question number 2 में हमने जो स्टूडेंट्स बहुत ही डिटेल में समझा है कि कब हमें बिलोंग्स टू का साइन लगाना है और कब हमें सबसेट के सिंबल का यूज करना है। सो, अगर वो चीज़ आपको अच्छे से समझ में आ गई है, सो ये जो क्वेश्चन नंबर 3 है बहुत ही इजीली आपसे हो जाएगा। और अगर किसी भी स्टूडेंट को स्टिल अगर कोई भी डाउट है इन दो सिंबल्स को लेके तो वो कमेंट करके पूछ सकता है। So let's start with the first part. यहाँ पे अब हम देख सकते हैं, सबसे पहले हम सेट ए को एनालाइज करते हैं। सेट ए क्या है, इसके अंदर हमारा जो फर्स्ट एलिमेंट क्या है 1 है, सेकंड एलिमेंट क्या है 2 है, जो थर्ड एलिमेंट है वो अपने आप में एक सेट है जिसके अंदर 3 और 4 है। तो यानी कि जो ये सेट है ये पूरा का पूरा एक एलिमेंट है। और जो फोर्थ एलिमेंट है हमारा सेट ए का वो क्या है 5। तो सेट ए में कितने एलिमेंट है, there are only 4 elements, 1 2 then this set and then 5। तो अब हम करते हैं फर्स्ट पार्ट। फर्स्ट पार्ट में क्या है, यहाँ पे ये जो 3 4 है जो सेट के अंदर लिखा हुआ है ये हमारा एलिमेंट है सेट का, और यहाँ पे सिंबल क्या है सबसेट का। अब जब यहाँ पे खाली एलिमेंट लिखा है तो बिलोंग्स टू का साइन होना चाहिए था। हमने अभी क्वेश्चन नंबर 2 की डिटेल में पढ़ा था कि जब भी यहाँ पे हमारा एलिमेंट है तो बिलोंग्स टू का सिंबल होना चाहिए।
हमने क्या पढ़ा है, मैं एक बार रिपीट कर देती हूँ। अगर मैं खाली एलिमेंट लिखती हूँ यहाँ पे विदाउट करली ब्रैकेट तो बिलोंग्स टू का सिंबल होना चाहिए, और अगर मैं एलिमेंट को इनक्लोज कर देती हूँ करली ब्रैकेट में अलग से तो सबसेट का सिंबल होना चाहिए। हम देख सकते हैं कि यहाँ पे सिर्फ एलिमेंट लिखा है ये वाला और सबसेट का साइन है, तो ये वाली स्टेटमेंट क्या हो गई, false. This is incorrect. The second part is, अब हम देख सकते हैं सेकंड पार्ट में यहाँ पे क्या लिखा है, ये पूरा का पूरा एलिमेंट है, दिस इज द एलिमेंट और बिलोंग्स टू का सिंबल है and then the set A. तो ये वाली स्टेटमेंट ये वाले फॉर्मेट को सेटिस्फाई कर रही है, तो यानी कि ये वाली स्टेटमेंट क्या हो गई, true, this is correct. Now the third part is, third part के अंदर हम देख सकते हैं जो ये अंदर वाला ब्रैकेट है, करली ब्रैकेट है, जिसके अंदर दो एलिमेंट है थ्री और फोर, ये एक एलिमेंट है। अब इस एलिमेंट को हमने करली ब्रैकेट में पुट किया है, यानी कि ये वाला फॉर्मेट है, एलिमेंट को हमने करली ब्रैकेट में पुट किया है, तो सबसेट का सिंबल आना चाहिए और यहाँ पे सबसेट का ही सिंबल लगा हुआ है, तो यानी कि ये स्टेटमेंट क्या हो गई हमारी, true. Now the fourth part is one element जो है बिलोंग्स टू ए, तो हम देख सकते हैं वन जो एलिमेंट है वो ए के अंदर है, तो वन बिलोंग्स टू ए, ये बिल्कुल सही है, तो दिस इज करेक्ट, सो हम लिख देंगे true. The fifth part is one, अब ये वन क्या है, एक एलिमेंट है सेट ए के अंदर, एलिमेंट में कोई करली ब्रैकेट नहीं लगा हुआ है, खाली एलिमेंट लिखा है वन, और एलिमेंट के साथ क्या लिखा हुआ है, सबसेट का साइन है। सबसेट का साइन होता है यहाँ पे, तो हमें एलिमेंट को इंक्लोज करना होता है करली ब्रैकेट में, पर यहाँ पे कोई करली ब्रैकेट हमें नहीं दिख रहा, तो यानी कि ये स्टेटमेंट क्या हो गई, false, this is incorrect. Now the sixth part is, यहाँ पे हमारे पास एक सेट गिवन है जिसके अंदर थ्री एलिमेंट्स है वन टू फाइव, और ये क्या स्टेटमेंट है, सबसेट ऑफ ए। तो ये सबसेट तभी होगा जब तीनों के तीनों एलिमेंट सेट ए में होंगे। तो हम देखते हैं जो फर्स्ट एलिमेंट है वन, वो तो है हमारा सेट ए में, जो सेकंड एलिमेंट है टू, वो भी है सेट ए में, और जो थर्ड एलिमेंट है फाइव, वो भी है सेट ए में, तो यानी कि this statement is correct, therefore हम लिख देंगे two. Now the next part is, अब हम देख सकते हैं यहाँ पे क्या है, सेम चीज़ है, अ सेट दिया हुआ है जिसके अंदर वन टू फाइव एलिमेंट्स है, लेकिन जो सिंबल है वो क्या है, बिलोंग्स टू का हो गया। तो जब बिलोंग्स टू का सिंबल होता है तो एलिमेंट्स को हम करली ब्रैकेट में नहीं लगाते, तो ये स्टेटमेंट क्या हो गई, इनकरेक्ट हो गई, तो फॉल्स लिख देंगे। Now next part is a set which consist of three elements one two three, और सिंबल किसका है, सबसेट का। तो अब ये तीनों के तीनों एलिमेंट्स अगर सेट ए में है तो ये स्टेटमेंट करेक्ट होगी, अदरवाइज इनकरेक्ट होगी। तो अब हम चेक कर लेते हैं, जो फर्स्ट एलिमेंट क्या है वन, वो तो है सेट ए में, जो सेकंड एलिमेंट है टू, वो भी है सेट ए में, लेकिन जो थर्ड एलिमेंट है थ्री, थ्री एलिमेंट इसके अंदर नहीं है, तो ये स्टेटमेंट क्या हो गई, फॉल्स।
Next part is the empty set belongs to A. Means अगर बिलोंग्स टू का सिंबल है तो यानी कि जो ये फाई है वो एलिमेंट होना चाहिए सेट ए का। पर अब हम देख सकते हैं सेट ए के अंदर ऐसा कोई एलिमेंट फाई है ही नहीं, इसके अंदर तो वन है, टू है और एक सेट है जिसके अंदर थ्री फोर है और जो फोर्थ एलिमेंट है सेट ए का वो है फाइव। तो फाइव कोई एलिमेंट ए का नहीं है। अगर ए हमारा ऐसा होता स्टूडेंट्स, लाइक इस टाइप का होता कि ए के अंदर ऐसा कोई एलिमेंट होता तब ये स्टेटमेंट ट्रू होती, पर ऐसा कोई एलिमेंट हमें नहीं दिखता है ए के अंदर, देयरफॉर ये वाली स्टेटमेंट इनकरेक्ट हो जाएगी, तो हम लिख देंगे false. Next part is the empty set is a subset of A. ये तो हमने पढ़ा ही था कि जो एम्प्टी सेट होता है वो हर किसी सेट का सबसेट होता है, तो ये वाली स्टेटमेंट तो करेक्ट हो जाएगी, तो हम लिख देंगे true. Now the last part is, इसके अंदर अब हम देख सकते हैं जो ये एम्प्टी सेट है इसको हमने एक और कर्ली ब्रैकेट में लगा दिया है और सिंबल किसका है, सबसेट का। देखो अब जब सिंबल होता है सबसेट का तो एलिमेंट को हम कर्ली ब्रैकेट में लगाते हैं। यहाँ पे कर्ली ब्रैकेट तो लगे हुए हैं, लेकिन इसका मतलब जो फाई है वो एलिमेंट होना चाहिए। अब फाई तो एलिमेंट है नहीं, ये तो हमने अभी इस वाले पार्ट में देखा ही है कि ए के अंदर ऐसा कोई एलिमेंट नहीं दिख रहा, तो यानी कि ये स्टेटमेंट क्या हो गई, false. This is incorrect statement. So I hope students की जो क्वेश्चन नंबर थ्री है उसके सभी पार्ट्स आपके क्लियर हो गए होंगे। नेक्स्ट हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर फोर पर। Question number four is write down all the subsets of the following sets. So इसमें हमें कुछ Sets गिवन है और हमें सारे पॉसिबल सबसेट्स लिखने हैं। हमें 1.3 की इंट्रोडक्शन में ये बहुत अच्छे से सीखा था कि जब भी हमारे पास कोई सेट गिवन होता है तो उसके सारे के सारे पॉसिबल सबसेट्स कैसे लिखने हैं। तो अगर किसी ने वो वीडियो नहीं देखी है तो मैं पहले, अ, रिकमेंड करूंगी कि पहले आप वो वाली वीडियो देख ले, सो that ये जो क्वेश्चन नंबर फोर होगा वो बहुत ही इजीली हो जाएगा। उसमें हमने बहुत अच्छे से डिटेल में समझा था कि कैसे सबसेट्स लिखे जाते हैं किसी भी सेट के। सो स्टार्ट करते हैं फर्स्ट पार्ट से, जिसके अंदर हमें गिवन है एक सिंगलटन सेट और जो एलिमेंट है वो है ए। तो सबसे पहले जब भी कोई सेट गिवन होता है तो उसका जो हम पहला सबसेट लिखते हैं वो क्या लिखते हैं, द सेट इटसेल्फ, क्योंकि हमने ये पढ़ा था कि every set is a subset of itself. तो सबसे पहले तो हम जो गिवन सेट है वही लिख देंगे, क्योंकि हर एक सेट अपने सेट का सबसेट होता है। सेकंड सेट जो हम लिखते हैं हमेशा वो लिखते हैं एम्प्टी सेट, क्योंकि एम्प्टी सेट हर एक सेट का सबसेट होता है। उसके बाद जब हम ये दोनों Sets लिख देते हैं, द गिवन सेट और एम्प्टी सेट, उसके बाद जो हम सबसेट्स लिखते हैं वो कैसे हम सबसेट्स बनाते हैं, सबसे पहले हम वो सबसेट्स बनाते हैं जिसके अंदर एक एलिमेंट होता है। देन उसके बाद हम ऐसे सबसेट्स बनाते हैं जिसके अंदर दो एलिमेंट होते हैं, देन तीन एलिमेंट होते हैं और ऐसे हम चलते जाते हैं। तो यहाँ पे अगर हम ऐसे सबसेट्स बनाएं अब जिसके अंदर एक ही एलिमेंट है, तो अब यहाँ पे तो गिवन सेट के अंदर भी एक ही एलिमेंट है, तो यही सेट बन जाएगा और ये हम ऑलरेडी यहाँ पे लिख चुके हैं। तो यानी कि जो ये गिवन सेट है इसके सिर्फ दो ही सबसेट्स होंगे, the set itself and the empty set. The next part is the set which consist of two elements A and B. तो इसके सबसेट्स हम लिखेंगे। तो सबसे पहले तो हम गिवन सेट ही लिख देते हैं, उसके बाद हम एम्प्टी सेट लिखते हैं, उसके बाद हम ऐसे सेट बनाते हैं जिसके अंदर सिर्फ एक ही एलिमेंट होता है। पहले आ जाएगा ए और फिर आ जाएगा बी। अब और कोई एलिमेंट तो है नहीं, तो अब इसके बाद हम ऐसे सेट बनाएंगे जिसके अंदर दो एलिमेंट्स होंगे। तो अगर दोनों ही एलिमेंट्स ले लूँगी तो यानी कि ये सेट खुद जो गिवन सेट है वही बन जाएगा और ये हम ऑलरेडी यहाँ पे लिख चुके हैं। तो यानी कि जो इस वाले सेट के कितने सबसेट्स बनेंगे, फोर, और वो कौन-कौन से होंगे, the given set, empty set, the singleton set A and the singleton set B. Third part is the set consist of three elements one two three. तो इसके सबसेट्स लिखने के लिए सबसे पहले हम सेट को ही लिख देंगे जो गिवन सेट है, उसके बाद हम एम्प्टी सेट लिखेंगे, उसके बाद हम वो वाले सबसेट्स बनाएंगे जिसके अंदर सिर्फ एक ही एलिमेंट होगा। तो one, then two, then three, three के बाद और कोई एलिमेंट तो है नहीं। नाउ इसके बाद हम वो वाले सबसेट्स बनाएंगे जिसके अंदर दो एलिमेंट्स होंगे। तो हम पहले फर्स्ट टू एलिमेंट्स ले लेते हैं, one and two, then two and three, then one and three. इसके अलावा और कोई पॉसिबल कॉम्बिनेशन नहीं है दो एलिमेंट्स का। तो नेक्स्ट हम ऐसे सबसेट्स बनाएंगे जिसके अंदर तीन एलिमेंट्स होंगे। तो अगर मैं तीन एलिमेंट्स ले लूँगी तो यहाँ पे तो गिवन सेट में तीन ही एलिमेंट्स है, तो यानी कि ये पूरा का पूरा खुद का ही सेट आ जाएगा और ये हम ऑलरेडी यहाँ पे लिख चुके हैं। तो इस वाले सेट के ये सभी सबसेट्स होंगे। Now the next part is the empty set. अब एम्प्टी सेट के अंदर तो कोई एलिमेंट है ही नहीं, तो लेकिन सबसे पहला क्या लिखना होता है हमें, सेट, द सेट इटसेल्फ। तो सेट इटसेल्फ में क्या आ जाएगा, एम्प्टी सेट, क्योंकि यही सेट गिवन है। सेकंड में हम क्या लिखते हैं, एम्प्टी सेट लिखते हैं। तो अब हम यहाँ पे फिर से एम्प्टी सेट लिखेंगे, तो ये तो हम ऑलरेडी लिख ही चुके हैं, तो इसके अलावा और कोई इसका एलिमेंट तो है नहीं, तो इसका और कोई सबसेट बनेगा ही नहीं। तो एम्प्टी सेट के कितने सबसेट्स हो गए, एक, and which is nothing but the set itself. I hope question number four सभी को क्लियर हो गया होगा। नेक्स्ट हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव पे।
How many elements has power set of A if A is empty set. So हम रिकॉल करते हैं कि पावर सेट ऑफ ए क्या होता है। पावर सेट क्या होता है बेसिकली, अगर हमारे पास कोई सेट ए गिवन है तो उसका पावर सेट क्या होगा, एक सेट ही होगा जिसके जो एलिमेंट्स है वो जो एलिमेंट्स है वो क्या होंगे, सबसेट्स होंगे सेट ए के। तो इस क्वेश्चन को हम स्टूडेंट्स बेसिकली दो वेज में कर सकते हैं और वो दोनों तरीके से हम इस क्वेश्चन को करते हैं। अब हम सबसे पहले हमारे पास यहाँ पे क्या गिवन है, एक ए सेट है जो कि एम्प्टी सेट है, जिसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं फाई। ये हमारे पास गिवन है set A which is an empty set. अब पावर सेट क्या होता है, एक सेट होता है, इसके अंदर जो एलिमेंट्स होंगे वो क्या होंगे, सबसेट्स होंगे सेट ए के। तो यहाँ पे मुझे सारे सबसेट्स लिखने हैं ए के। ए क्या है, एम्प्टी सेट, और यहाँ पे हमें सारे सबसेट्स लिखने हैं एम्प्टी सेट के। अभी हमने क्वेश्चन नंबर 4 के फोर्थ पार्ट में देखा है कि जब एम्प्टी सेट है तो खाली एक ही सबसेट होता है विच इज़ फाइव ओनली। तो यानी कि यहाँ पे मैं क्या लिख दूंगी, फाइव, क्योंकि phi is the only subset of empty set. तो अब हमें क्या बताना है क्वेश्चन के अंदर, how many elements has P of A. तो कितने एलिमेंट्स हो गए यहाँ पे इस वाले सेट में, 1, खाली एक ही एलिमेंट है which is 5। So number of elements in P of A is 1। So ये तो एक तरीका हो गया इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए। बाकी इसका दूसरा तरीका वो है जो हमने फॉर्मूला किया है 1.3 की इंट्रोडक्शन में कि अगर एक सेट है, हम रिकॉल कर लेते हैं, अगर एक सेट है जिसके अंदर एन एलिमेंट्स है तो जो पी ऑफ ए होगा उसके जो नंबर ऑफ एलिमेंट्स होंगे वो क्या होंगे, 2 raise to power n. So वो फॉर्मूला क्या कहता है कि अगर कोई सेट ए है जिसके अंदर एन एलिमेंट्स है, then the number of elements in the power set of A is equal to 2 raise to power n. तो इस फॉर्मूले के हिसाब से अगर हम कैलकुलेट करते हैं नंबर ऑफ एलिमेंट्स तो क्या आएगा, इस फॉर्मूले के हिसाब से number of elements in P of A will be equal to 2 raise to power n. तो एन क्या है यहाँ पे, एन क्या है, number of elements in the set A, और सेट ए के अंदर क्या है, यहाँ पे तो एम्प्टी सेट है, ए तो एम्प्टी सेट है, तो नंबर ऑफ एलिमेंट्स क्या है, 0, क्योंकि कोई भी एलिमेंट नहीं है एम्प्टी सेट में। तो, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, 2 raise to power 0, and हम सबको पता है anything raise to power 0 is 1। So इससे भी हमारा सेम ही आंसर आया है 1। Next is question number 6, write the following as intervals.
सो, हमें यहाँ पर कुछ set-builder फॉर्म में कुछ Sets गिवन है और हमें उन्हें इंटरवल्स की फॉर्म में लिखना है। सो, हमने 1.3 की इंट्रोडक्शन वीडियो में थ्री टाइप्स के इंटरवल्स पढ़े थे, हम पहले उन्हें रिकॉल कर लेते हैं। सो, वो कौन से तीन इंटरवल्स थे? First one is closed interval. Closed interval को हम कैसे रिप्रेजेंट करते थे? स्क्वायर ब्रैकेट से। और अगर हमारे पास यहाँ पे से दो नंबर है टू एंड फोर, तो इसका मतलब क्या था? सभी रियल नंबर्स जो टू और फोर के बीच में है, इंक्लूडिंग टू एंड फोर, यानी कि टू और फोर को भी इंक्लूड करना है, प्लस वो सारे नंबर्स जो टू और फोर के बीच में है। तो जब भी आपके पास यहाँ पे स्क्वायर ब्रैकेट होता है, स्क्वायर ब्रैकेट का मतलब है कि आपको एंड पॉइंट्स को इंक्लूड करना है। जो सेकंड टाइप का इंटरवल हमने पढ़ा था वो क्या था? Open interval. ओपन इंटरवल को हम रिप्रेजेंट करते हैं राउंड ब्रैकेट से। और अगर हमारे पास यहाँ पे है नंबर से टू एंड फोर अगेन, तो इसका मतलब है कि वो सभी रियल नंबर्स जो टू और फोर के बीच में आते हैं, but two and four are not included. Two और फोर को इंक्लूड नहीं करना, खाली जो टू और फोर के बीच में नंबर्स आ रहे थे रियल नंबर्स, सिर्फ उन्हीं को कंसिडर करना है। जहाँ पे भी ये राउंड ब्रैकेट आते हैं इसका मतलब है कि जो ये एंड पॉइंट है हमें इसे इंक्लूड नहीं करना है। और जो थर्ड इंटरवल था वो क्या था? सेमी ओपन और सेमी क्लोज्ड। तो इसके अंदर हमारे पास दो टाइप के इंटरवल्स थे, एक ऐसा था और second one is like this. तो अगर हम फर्स्ट वन की अगर हम बात करते हैं और इसके अंदर अगर हम ले लेते हैं अपने दो नंबर से टू एंड फोर, तो इसका मतलब क्या होगा कि वो सभी रियल नंबर्स जो टू और फोर के बीच में आते हैं, लेकिन हमें टू को इंक्लूड नहीं करना, फोर को इंक्लूड करना है। जहाँ पे भी ये राउंड ब्रैकेट आता है तो इसका मतलब उस वाले साइड का जो नंबर है, उस वाले साइड का जो एंड पॉइंट है उसको हमें इंक्लूड नहीं करना। और जहाँ पे भी ये क्लोज्ड यानी कि ये स्क्वायर ब्रैकेट आता है उस वाले नंबर को हमें इंक्लूड करना है। तो अगर यहाँ पे हम सेकंड इंटरवल की बात करें और यहाँ पे हम लिख लेते हैं टू एंड फोर, तो यहाँ पे क्या है, लेफ्ट हैंड साइड में स्क्वायर ब्रैकेट है तो इसका मतलब हमें टू को इंक्लूड करना है। और यहाँ पे राइट हैंड साइड पे इस वाले पॉइंट पे क्या है, फोर के साथ क्या है, राउंड ब्रैकेट, तो मतलब फोर को इंक्लूड नहीं करना है। तो सिंपल सा कॉन्सेप्ट है, जब भी आपके पास स्क्वायर ब्रैकेट होते हैं, जिस साइड भी आपके पास स्क्वायर ब्रैकेट है, जिस साइड भी, तो उस वाली साइड के नंबर को आपको इंक्लूड करना है। और जहाँ पे भी आपके पास राउंड ब्रैकेट है तो उस वाली साइड के नंबर को इंक्लूड नहीं करना है।
सो अब हम करते हैं अपना first part which is a set which consist of all those x such that x belongs to R, x is a real number and x lies between minus four to six. अब हम देख सकते हैं यहाँ पे सिक्स को इंक्लूड करना है क्योंकि यहाँ पे सिक्स के पास इक्वालिटी का साइन है, बट यहाँ पे इक्वालिटी का साइन नहीं है, तो यानी कि माइनस फोर को इंक्लूड नहीं करना है। तो इस वाले सेट को हम इंटरवल की फॉर्म में कैसे लिखेंगे, राउंड ब्रैकेट के साथ नेगेटिव फोर और सिक्स को इंक्लूड करना है तो यहाँ पे हम स्क्वायर ब्रैकेट लगा देंगे। हमें यहाँ पे माइनस फोर को इंक्लूड नहीं करना था तो हमने माइनस फोर के साथ राउंड ब्रैकेट लगा दिया, लेकिन हमें सिक्स को इंक्लूड करना था तो सिक्स के साथ स्क्वायर ब्रैकेट लगा दिया। Next part is the set X which consist of all those real numbers which lies between minus twelve and minus ten. तो अब हम यहाँ पे देख सकते हैं किसी के अंदर भी इक्वालिटी का साइन नहीं है, यानी कि हमें ना ही तो माइनस ट्वेल्व को इंक्लूड करना है और ना ही हमें माइनस टेन को इंक्लूड करना है, तो यानी कि दोनों में क्या आ जाएंगे, राउंड ब्रैकेट आ जाएंगे, क्योंकि हमें दोनों नंबर्स को इंक्लूड नहीं करना है। Now the third part is the set x such that x is a real number and x lies between zero and seven, but zero के साथ क्या है, इक्वालिटी का साइन है, बट सेवन के साथ नहीं है, तो हमें ज़ीरो को इंक्लूड करना है बट सेवन को इंक्लूड नहीं करना है। क्योंकि हमें ज़ीरो को इंक्लूड करना है तो ज़ीरो के साथ क्या आ जाएगा, स्क्वायर ब्रैकेट, और सेवन को नहीं करना तो सेवन के साथ क्या आ जाएगा, round bracket. Now the next part is the set x such that x is a real number and x lies between three and four. यहाँ पे हम देख सकते हैं कि थ्री के साथ भी इक्वालिटी का साइन है और फोर के साथ भी, यानी कि हमें थ्री और फोर दोनों को इंक्लूड करना है, और जब हमें दोनों को इंक्लूड करना है तो दोनों के साथ यानी कि स्क्वायर ब्रैकेट का हम यूज़ करेंगे। तो इसी के साथ हमारा क्वेश्चन नंबर सिक्स कंप्लीट होता है। नेक्स्ट हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन पर। Question number seven is write the following intervals in the set builder form. So अभी हमने क्वेश्चन नंबर सिक्स में क्या किया था, set-builder फॉर्म गिवन थी और हमने इंटरवल्स लिखे थे। इस क्वेश्चन में क्या इंटरवल्स गिवन है और हमें set-builder की फॉर्म में लिखना है। So the first part is the open interval minus three to zero. अब यहाँ पे क्या है, दोनों साइड पे क्या है, राउंड ब्रैकेट है, यानी कि ये ओपन इंटरवल है। तो जब भी राउंड ब्रैकेट होते हैं तो हमें वो दोनों नंबर्स इंक्लूड नहीं करने होते। तो इसको हम कैसे लिख देंगे, set consist of x such that x is a real number and x lies between minus three and zero. क्योंकि यहाँ पे राउंड ब्रैकेट है तो हमें दोनों को इंक्लूड नहीं करना, इसीलिए हमने यहाँ पे इक्वालिटी का साइन नहीं लगाया। Now the next part is this closed interval six to twelve. तो इसको हम कैसे लिखेंगे, a set consist of x such that x is a real number and x lies between six and twelve. अब हम यहाँ पे देख सकते हैं कि यहाँ पे दोनों साइड पे क्या है, स्क्वायर ब्रैकेट है, स्क्वायर ब्रैकेट का मतलब हमें दोनों नंबर्स को इंक्लूड करना है, तो इसीलिए हम इक्वालिटी का साइन यहाँ पे लगा देंगे। Now the next part is this semi closed और सेमी ओपन इंटरवल। अब यहाँ पे राउंड ब्रैकेट है 6 के साथ, तो यानी कि 6 को हमें इंक्लूड नहीं करना है, बट हमें 12 को करना है क्योंकि 12 के साथ स्क्वायर ब्रैकेट है। तो इसको हम कैसे लिखेंगे, set x such that x belongs to R। क्योंकि हमें 6 को इंक्लूड नहीं करना तो हम यहाँ पे इक्वालिटी का साइन नहीं लगाएंगे। Then we have x, 12 को इंक्लूड करना है तो इक्वालिटी का साइन लगा देंगे, then 12, then close the curly bracket. Now the next part is this. तो यहाँ पे हम इसको हम कैसे लिखेंगे, all those x such that x belongs to R, minus twenty three के साथ स्क्वायर ब्रैकेट है तो यानी कि उसे हमें इंक्लूड करना है, तो इसीलिए इक्वालिटी का साइन आ जाएगा। Then x 5 के साथ क्या है, राउंड ब्रैकेट है, तो हमें 5 को इंक्लूड नहीं करना, तो स्ट्रिक्ट इनइक्वालिटी का साइन आएगा। Then 5, then we have to close the curly bracket. So question number 6 और 7 आई होप स्टूडेंट्स आपको समझ में आ गया होगा कि कैसे set-builder फॉर्म से इंटरवल्स लिखते हैं और कैसे इंटरवल से set-builder फॉर्म लिखते हैं। Next is question number 8. What universal sets would you propose for each of the following? So हम एक बार रिकॉल करते हैं कि यूनिवर्सल सेट क्या होते हैं। यूनिवर्सल सेट क्या था? सबसे बड़ा सेट होता है जो एक ऐसा सेट होता है जो गिवन सेट के सभी एलिमेंट्स को कंटेन करता है, प्लस कुछ एक्स्ट्रा एलिमेंट्स भी कंटेन कर सकता है, पर कम से कम जो गिवन सेट के एलिमेंट्स है वो तो कंटेन करेगा ही करेगा। तो यहाँ पे हमारे पास जो फर्स्ट पार्ट है वो क्या है, the set of right triangles. इसके लिए हमें एक यूनिवर्सल सेट बनाना है, यूनिवर्सल सेट को प्रपोज करना है। तो क्या हो सकता है यूनिवर्सल सेट? या तो मैं ये बिल्कुल सेम यही ले लूँ the set of right triangles, वो भी यूनिवर्सल सेट हो सकता है इसका, और या फिर मैं एक ऐसा सेट भी ले सकती हूँ जिसके अंदर खाली हर टाइप के ट्रायंगल्स है, the set of all triangles. तो उसके अंदर जो राइट ट्रायंगल्स है वो तो आ ही जाएंगे। अगर कोई सेट है ट्रायंगल्स का जिसके अंदर हर टाइप के ट्रायंगल्स है तो उसके अंदर राइट ट्रायंगल्स तो आ ही जाएंगे। तो अगर मैं ये वाला सेट ले लेती हूँ the set of all triangles, यहाँ पे हम ऑल लिख देते हैं, ऑल ट्रायंगल्स, तो ये क्या हो जाएगा इसका universal set. The next part is the set of all isosceles triangles. तो सेम है इसके अंदर भी, अगर मैं यू ले लेती हूँ अपना the set of all triangles, तो इस वाले सेट के अंदर जब मैं ले रही हूँ set of all kinds of triangles, तो आइसोसेलेस ट्रायंगल्स तो होंगे ही होंगे। तो ये वाला जो सेट है it can be a universal set for this given set. Now the next question is question number 9. Given the sets A, B, C. Which of the following may be considered as the universal set for all the three sets A, B, C? So students, यहाँ पे हमारे पास जो गिवन sets है वो क्या है, ए, बी और सी। तो इसका हमें यूनिवर्सल सेट निकालना है। तो यूनिवर्सल सेट क्या होगा इसका? एक ऐसा सेट होगा जिसके अंदर ए के एलिमेंट्स भी होंगे, बी के एलिमेंट्स भी होंगे और सी के एलिमेंट्स भी होंगे। मिनिमम इतने एलिमेंट्स तो होंगे ही होंगे, प्लस कुछ एक्स्ट्रा एलिमेंट्स हो भी सकते हैं और नहीं भी हो सकते। सो फर्स्ट पार्ट पे हम चलते हैं। फर्स्ट पार्ट के अंदर हम देखते हैं हमारे पास ए के एलिमेंट्स है। ए के एलिमेंट्स क्या है, 1 3 5। तो यहाँ पे 1 भी है, 3 भी है, 5 भी है। ए के एलिमेंट्स तो है फर्स्ट पार्ट के अंदर। बी के एलिमेंट्स क्या है, 2 4 6। अब हम 2 4 6 चेक करते हैं। 2 तो है, 4 भी है, 6 भी है। सो ए और बी के एलिमेंट्स तो है। अब हम सी के एलिमेंट्स चेक करते हैं। सी क्या है, 0 2 4 6 8, 0 2 4 6 8। तो 0 भी है, 2 भी है, 4 भी है, 6 भी है, पर 8 नहीं है। तो यानी कि जो फर्स्ट पार्ट का सेट है इस ये वाला, इसमें सी के सभी एलिमेंट्स नहीं है। सी का जो 8 एलिमेंट है वो नहीं है। तो यानी कि ये वाला यूनिवर्सल सेट नहीं हो सकता, ये वाला यूनिवर्सल सेट नहीं हो सकता क्योंकि इसके अंदर सी सेट के एलिमेंट्स नहीं हैं। नेक्स्ट पार्ट क्या है हमारा, द एम्प्टी सेट। इसके अंदर तो कोई भी एलिमेंट नहीं है, ना, ना ही ए के एलिमेंट है, ना बी के एलिमेंट है, ना सी के एलिमेंट है, ये तो एम्प्टी सेट है। तो ये तो बिल्कुल भी यूनिवर्सल सेट नहीं हो सकता। हम थर्ड पार्ट के अंदर चेक करते हैं क्या ए बी सी के सभी एलिमेंट्स है। ए के एलिमेंट्स क्या थे, 1 3 5, तो 1 भी है, 3 भी है, 5 भी है। ए के एलिमेंट्स तो है। बी के एलिमेंट्स क्या थे, 2 4 6, तो बी के एलिमेंट्स भी है 2 4 और 6, सो बी के एलिमेंट्स भी है। सी के एलिमेंट्स क्या थे, 0 2 4 6 8, 0 2 4 6 8, सो 0 भी है, 2 भी है, 4 भी है, 6 भी है, 8 भी है। सो इस वाले सेट के अंदर जो थर्ड पार्ट का सेट है इसके अंदर ए के एलिमेंट्स भी है, बी के एलिमेंट्स भी है, सी के एलिमेंट्स भी है। तो यानी कि ये वाला सेट तो यूनिवर्सल सेट हो सकता है। इनफैक्ट हम देख सकते हैं जो ये वाला सेट है इसके अंदर कुछ एक्स्ट्रा एलिमेंट्स भी है, जैसे 9 और 10। एक्स्ट्रा एलिमेंट्स हो भी सकते हैं, नहीं भी हो सकते। हमें एक्स्ट्रा एलिमेंट्स से इतना कंसर्न नहीं है, हमें जो गिवन Sets है कम से कम उनके एलिमेंट्स होने चाहिए। तो उनके एलिमेंट्स तो है ही, तो इसीलिए ये यूनिवर्सल सेट हो सकता है for the given sets A B and C. Now next part पे चलते हैं। अब इसके अंदर हम ए के एलिमेंट्स चेक करते हैं विच इज़ 1 3 5, 1 भी है, 3 भी है, 5 भी है। बी के एलिमेंट्स क्या है, 2 4 6, तो अब हम 2 4 6 चेक करते हैं, 2 भी है, 4 भी है, 6 भी है। सी के एलिमेंट्स क्या है, 0 2 4 6 8। अब हम देख सकते हैं इसके अंदर 0 एलिमेंट नहीं है।
तो ज़ीरो नहीं है, तो यानी कि सी के सभी एलिमेंट्स तो नहीं है, तो ये यूनिवर्सल सेट नहीं हो सकता। तो इन चारों में से खाली एक ही ऐसा सेट है जो यूनिवर्सल सेट हो सकता है for the given sets A B and C.
तो स्टूडेंट्स, इसी के साथ एक्सरसाइज 1.3 ख़त्म होती है। आई होप कि आपको सभी क्वेश्चन समझ में आ गए होंगे, बट स्टिल अगर आपको कोई भी डाउट है तो आप कमेंट कर सकते हैं। And if you like my video then please like, share and subscribe my channel. Thank you.